अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में हम लोगों ने मैजिक वैंड टूल को देखा था और इस लेसन में हम लोग देखेंगे कि एंटी एलियस ऑप्शन अनचेक करने से और चेक करने से क्या फ़र्क पड़ता है और एंटी एलियस क्या कॉन्सेप्ट है। तो अगर हम कोई शेप ड्रॉ करने जाते हैं तो यहाँ पे भी आपको एंटी एलियस का ऑप्शन नज़र आएगा। अगर आप कोई सिलेक्शन करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी एंटी एलियस ऑप्शन आपको वो दिखाएगा। तो एक्चुअली ये है क्या कॉन्सेप्ट और क्या फ़र्क पड़ता है अगर हम इसको चेक करें या इसको अनचेक करें। तो यहाँ पे हम एक शेप का इस्तेमाल करते हैं जी, इलिप्टिकल टूल। इस लेयर के ऊपर हम एक सर्कल ड्रॉ करते हैं और इस वक्त जो मैंने ऑप्शन एंटी एलियस है उसको चेक किया हुआ है, ठीक है। इसको अनचेक करते हैं और एक और सर्कल ड्रॉ करते हैं, ठीक है जी। तो ये वाला जो सर्कल मैंने ड्रॉ किया था इसमें एंटी एलियस ऑप्शन चेक थी और इसमें एंटी एलियस ऑप्शन अनचेक थी। तो दूर से तो आपको कोई ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आएगा, लेकिन इसको जूम करके देखते हैं तो आपको एक वाज़ेह फ़र्क दोनों में नज़र आएगा, ठीक है जी। तो एंटी एलियस चेक करने से जो इस सर्कल की बाउंड्री लाइन थी उसने उसको एक स्मूथ इफ़ेक्ट देने के लिए इस कलर के डिफरेंट शेड्स को इस्तेमाल किया, राइट। फॉर एग्जांपल ब्लैक था, उसका ग्रे वेरिएंट यूज़ किया और उसके अंदर उसकी ट्रांसपेरेंसी वो कम करता गया और उसने उसको एक स्मूथ इफ़ेक्ट प्रोवाइड किया। लेकिन अगर आप एंटी एलियस जहाँ पे हमने उसको अनचेक किया था वहाँ पे जैसे ही सर्कल ख़त्म हुआ तो यहाँ पे उसने मज़ीद कोई पिक्सल्स को ऐड नहीं किया, कोई स्मूथ इफ़ेक्ट नहीं दिया, कोई शेड्स को इस्तेमाल नहीं किया। तो डिफरेंस आपके सामने है। जो ये वाला कॉन्सेप्ट है, अगर आप पुरानी गेम्स खेलें जैसे कि मारियो ब्रदर्स है या और बहुत सारी गेम्स थी लेट नाइन्टीज़ में या अर्ली ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर, तो वहाँ पे आपको कुछ इस तरह का रिज़ल्ट मिलेगा गेम्स के अंदर, करेक्टर्स का, ट्रीज़ का, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स का। लेकिन अगर आप आजकल की गेम्स की बात करें तो आपको उसमें बहुत ज़्यादा डेप्थ नज़र आती है और आपको उसमें बहुत ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिलती है between the objects, the backgrounds and the character जिससे आप उस गेम को प्ले कर रहे होते हैं। सो, uh, ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था एंटी एलियस का। So I think now you got to know कि एंटी एलियस चेक करने से सिलेक्शंस के ऊपर या शेप्स ड्रॉ करते हुए क्या फ़र्क पड़ेगा और अगर आपने इसको चेक नहीं किया हुआ तो क्या डिफरेंस आएगा। So let's get into other options as well. See you in the next lesson. Thank you so much.